तो यार आज हम बात करने वाले हैं jawan movie के वर्ल्ड वाइड तीन दिन के BOX OFFICE COLLECTION के बारे में, साथ साथ मूवी के अंदर की कुछ Mistakes And Loopholes के बारे में। तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करता हूँ मैं कुछ Mistakes के बारे में या फिर लूप होल्स के बारे में जो कि भाई मूवी के अंदर मेरे को दिखी। सबसे बड़ी मिस्टेक जो मेरे को लगी वो था Vijay Sethupathi का जो विलन है काली गायकवाड़। वो भाई मेरे को वो कैरेक्टर बिल्कुल ही समझ में नहीं है मूवी के अंदर। मैंने उसके Review वीडियो के अंदर भी बताया था कि यार इस कैरेक्टर को टाइम देना चाहिए था, इस कैरेक्टर पर और भी और ज्यादा काम करना चाहिए था। मूवी के अंदर कैरेक्टर को ज्यादा टाइम ही नहीं मिला। जिस तरह से उसको वो दिखाया जा रहा था शुरू के अंदर, मतलब मूवी के एंड तक वो वही था। मतलब मूवी के फ्लैशबैक के अंदर हमको पता चलता है कि जो मतलब तीस साल पहले जो मतलब काली गायकवाड़ है वो वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट वेपन डीलर था एंड आज प्रेजेंट टाइम में भी वही वही है ना और कुछ किया। उसका जो चालीस हजार करोड़ का जो लोन है वो गवर्नमेंट ने माफ कर दिया। मतलब कि भाई बंदे ने भाई पैसे कमाई नहीं है, सिर्फ चालीस हजार करोड़ का लोन लिया है एंड फिर भी उसको इतना ज्यादा पावरफुल दिखाया जा रहा है, लोग उसे डर रहे हैं। भाई किस बात का डर रहे हो, बंदे के ऊपर चालीस हजार करोड़ का लोन था वो, वो भी आपने गवर्नमेंट ने माफ किया है। तो भाई उसके अंदर डरने की क्या बात है भाई, बंदे को आप दबाना चाहिए ना यार। उसके अंदर मतलब किस तरह से उसको पावरफुल दिखाया कुछ भी समझ नहीं है मेरे को तो यार। साथ साथ उनके कैरेक्टर को मतलब बहुत ज्यादा वीक लिखा गया है, कैरेक्टर को सही तरीके से लिखा नहीं गया है, उनके ऊपर डिटेल से और ज्यादा काम करना चाहिए था। मैं उस विलन के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत लोग बता दूं कि भाई उसके अंदर भी भाई कितनी कमियां रह गई। जब भाई उसके फ्लैशबैक के अंदर हमको पता चलता है कि जो मतलब विक्रम राठौड़ है उसने उनकी कंपनी पर केस ही कर दिया था कि मतलब हाँ भाई इन्होंने मतलब गलत हथियार बनाए तो हाँ इनके ऊपर जांच बैठी चाहिए, मतलब गलती इनकी निकलेगी तो भाई इनकी कंपनी बंद हो जाएगी। इतने में ही काली गायकवाड़ एकदम भड़क गया भाई, उसने विक्रम राठौड़ को मतलब मार, मारने की कोशिश की, मतलब ऑलमोस्ट मार दिया था उसके हिसाब से। तो उसने उसकी जो वाइफ है जो दीपिका पादुकोण जो करेक्टर है ऐश्वर्या, उसको फांसी दिलवा दी भाई, उसको मतलब गलत साबित कर दिया, उसको मतलब दोषी ऐसे ठहरा कर उसको भी फांसी दिलवा दी। मतलब देख रहे हो बंदे, भाई बंदे ने सिर्फ और सिर्फ उसके खिलाफ मतलब ऐसे कमेटी ही बिठवाई थी, इतना में उसने इतना कुछ कर दिया। लेकिन आज प्रेजेंट टाइम है जब उसका जब विक्रम राठौड़ का बेटा आजाद है वो उसकी बेटी को किडनैप कर लेता है, वो कुछ नहीं करता, वो उसे चालीस हजार करोड़ ले लेता है, वो कुछ नहीं करता, उसके भाई को भी मार देता है, बंदा कुछ नहीं करता है। मतलब हो क्या क्या भाई तेरे को, तू विलन है मूवी के अंदर, तू कुछ तो कर। एंड इसके पीछे मेरे को लगता है कि भाई कोई गलती नहीं थी वहां पर Vijay Sethupathi की। मेरे को कहीं पर सुनने में आया कि उन्होंने सिर्फ ये मूवी Shah Rukh Khan सर के लिए की है कि भाई वो मूवी के अंदर इसलिए मैं विलन बनने के लिए रेडी हूँ। बाकी जो मूवी के मेकर्स है उन्होंने भाई यही सोचकर इनको विलन लिया कि भाई एक विलन होना चाहिए मास मूवी के अंदर एकदम तगड़ा विलन, Vijay Sethupathi से बड़ा और विलन कौन होगा। बाकी उन्होंने इसके कैरेक्टर पर काम नहीं किया एंड वही चीज मेरे को थोड़ी बहुत कम लगी इस मूवी के अंदर। नेक्स्ट बात करें तो भाई कुछ बंदे बोल रहे थे मूवी का वीएफएक्स सीजीआई थोड़ा बहुत वीक है, वहाँ पर थोड़ी थोड़ी जगह वो गलतियां बता रहे थे। तो बता दूं भाई मेरे हिसाब से मेरे को मूवी के अंदर कोई कमी नहीं लगी। अगर थोड़ी थोड़ी जगह पे आप पिन पॉइंट करने लग जाओगे तो भाई ये बिल्कुल भी सही नहीं होगा, क्योंकि मूवी है वो मास मसाला वाला मूवी है, मास लवर्स के लिए मूवी बनाई गई है, एक्शन मूवी है, ये कोई साईफाई एक्शन वाली या डिस्टोपियन वाली मूवी नहीं है जो इसके अंदर आप मतलब वीएफएक्स को पिन पॉइंट कर रहे हो कि यहाँ पर यार भाई थोड़ा बहुत वीएफएक्स कम लग रहा है। तो ऐसा मेरे को नहीं लगता है कि इस मूवी के अंदर आपको कमी निकालनी चाहिए वीएफएक्स सीजीआई के डिपार्टमेंट में। बाकी मेरे को तो कोई कमी नहीं लगी। अब बात करें कुछ मूवी के अंदर कुछ Loopholes के बारे में, तो उनको देखकर मेरे को थोड़ी बहुत हंसी भी आई मूवी के अंदर कि भाई क्या चल रहा है यहाँ पर यार। मास मूवी है तो इसका मतलब ये थोड़ी ना आप कुछ भी दिखा दोगे। मतलब मूवी के शुरुआत वाला सीन ले लो, जो विक्रम राठौड़ का कैरेक्टर है, मतलब उसकी मतलब कितनी सारी गोलियां लग चुकी है, उसकी याददाश्त जा चुकी है, उसको चार पांच महीने तक गाँव में वो लोग बेहोश ही पड़ा हुआ था।
अचानक से वो उठता है, वो यहाँ पर आसपास देखता है भाई लड़ाई शुरू हो रही है, भाला उठाता है और लड़ाई करना शुरू कर देता है। उसको पता ही नहीं है कि बंदा सामने कौन है भाई, किसकी वो हेल्प कर रहा है, किसकी हेल्प नहीं कर रहा है, किन को मार रहा है, कोई आइडिया नहीं उसको। सब कुछ खत्म करने के बाद वो पूछता है कि भाई मैं कौन हूँ, ये क्या बात हुई भाई, इसके पीछे क्या लॉजिक दोगे आप मेरे को बताओ। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे भाई ये तो मास मूवी है, एक्शन वाली मूवी है, मास मसाला वाली मूवी है, इसके अंदर तो लॉजिक क्या ढूंढ रहा है। तो भाई मैं वहाँ पर लॉजिक, फिजिक्स, ग्रेविटी, उनके अंदर लॉजिक नहीं पूछ रहा हूँ तुमसे। भाई बंदे की याददाश्त जा चुकी है, उसको कुछ भी पता नहीं है कि वो कौन है, कहाँ से है, क्या करता है, कुछ भी आइडिया नहीं है उसको। उसको ये भी आइडिया नहीं है कि वो पुलिस वाला था या फिर कमांडो था, स्पेशल फोर्स में था, उसको गन चलाने कैसे याद रहेगी, वो मतलब किस तरह से वो उड़ के एक्शन कर रहा था उसके अंदर तो मैं पूछ ही नहीं रहा हूँ भाई एक्शन क्यों कर रहा था, तेरे को क्या मतलब है किसी से भाई, उसको क्या पता है उसको किसने बचाया, फिर भी वो एक्शन करे जा रहा था, उसके पीछे मेरे को कोई लॉजिक समझ में नहीं आया। नेक्स्ट लूपहोल की बात करूँ तो भाई जेल के अंदर का सीन है जहाँ पर दीपिका पादुकोण जेल में आ चुकी है, उसको फांसी होने वाली है एंड जैसे ही वो फांसी के लिए जाती है वो बेहोश होकर नीचे गिर जाती है। तभी एक डॉक्टर उठ के आती है और उनके जो पल्स है वो चेक करती है और बताती है कि ये प्रेग्नेंट है। दुनिया के अंदर ऐसा कोई भी डॉक्टर नहीं है जो कि भाई नशे मतलब पल्स चेक करके बता दे कि भाई वो लड़की या फिर जो औरत है वो प्रेग्नेंट है। उसने कैसे किया I don't know भाई, मेरे को नहीं पता कैसे किया होगा। बाकी अगर आप में से किसी को पता है कि भाई पल्स चेक करके भाई न प्रेग्नेंट है ये कैसे बताते हैं तो मेरे को कमेंट बताना भाई, मेरे को तो नहीं पता ये कैसे बताते हैं, और मेरे हिसाब से पल्स चेक करके तो प्रेग्नेंट किसी को नहीं बताया जा सकता। नेक्स्ट बात करें तो भाई क्लाइमैक्स वाली फाइट है जहाँ पर मतलब जो काली गायकवाड़ है, जो विक्रम राठौड़ आजाद है, दोनों मिलकर भाई काली गायकवाड़ और उसकी टीम को पूरी तरीके से मारे होते हैं। सबसे पहले तो उसके जो मतलब गुर्गे होते हैं आसपास मतलब छोटे मोटे गुंडे, उनको पीटते हैं, उसके बाद में काली गायकवाड़ को पीटते हैं। मतलब काली गायकवाड़ को अच्छा खासा मारने के बाद उसका जो सबसे बड़ा वाला बॉडीगार्ड है, सबसे एकदम शरीर के एकदम तगड़ा एकदम लंबा, वो बाद में आता है। अब मेरे को एक बात बताओ, जब उसके बंदे छोटे मोटे जो गुंडे हैं उनको पीट रहे थे जो हमारा आजाद और विक्रम, तब तू कहाँ था? ठीक है भाई उनके टाइम तो तू नहीं आया, लेकिन जब काले गायकवाड़ की अच्छी खासी पिटाई हो गई थी तब तू कहाँ था? तो भाई खड़ा खड़ा देख रहा था क्या? उसकी अच्छी खासी पिटाई होने के बाद में वो आया एंड कुछ नहीं कर पाता है, दोनों बाप बेटे मिलकर उसको भी पीटते हैं, उसके बाद वापस से काली गायकवाड़ को पीटते हैं। भाई तू क्या कर रहा था इतनी देर तक जब उसके गुंडे पीट रहे थे या फिर वो खुद पीट रहा था तब तक तू खड़ा खड़ा देख रहा था, अब आ रहा है। मूवी के अंदर ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक्स है ना भाई, मूवी का देखने का भाई नजरिया एकदम जो मजा है ना वो किरकिरा कर देती है यार। नेक्स्ट बात करूँ तो भाई जो हमारे आजाद की टीम है, वुमेन्स वाली टीम, उसके अंदर भी मेरे को एक चीज मैं थोड़ी बहुत खटकी कि जो मतलब जो उनका जो पास्ट दिखाया, जैसे कि हमारी एक लड़की का पास्ट दिखाया कि वो किसान की बेटी थी, उसके बाप को मतलब उसका लोन माफ नहीं हुआ तो उसने मतलब सुसाइड कर लिया। तो भाई उसके बाद वहां से लेकर तुम यहाँ तक भाई कैसे पहुंची, उसने मतलब गन चलाना कैसे सीख लिया, वो इतने ज्यादा मतलब स्पेशलिस्ट कैसे हो गई इन सारी चीजों के अंदर, वो तो मूवी के अंदर बताया नहीं भाई। कुछ तो बताना चाहिए ना उसके बारे में कि भाई इन्होंने मतलब इतनी प्रैक्टिस की थी या फिर वहाँ पर गए थे यहाँ पर गए थे, मतलब छोटे छोटी चीजें भाई। वो एक किसान की बेटी है, एक डॉक्टर है, वो इतने ज्यादा एक्सपर्ट कैसे हो सकती है इन सारी चीजों के अंदर, मतलब जैसे कि मतलब फाइटिंग के अंदर हो गया, फिर मार्शल आर्ट हो गया, या फिर जो गन चलाना, ऐसे आम चीजें नहीं है, हर कोई नहीं कर सकता ये चीज। तो हाँ उसके पीछे भी कुछ लॉजिक देना चाहिए था भाई, इन्होंने ऐसा ऐसा किया था, प्रैक्टिस किया था, तब इनको पता चला। भाई सीधा ही डायरेक्ट वहां से उठाकर वहां पर डाल दिया तो कोई समझ में नहीं है कि भाई यहाँ पर क्या चल रहा है। लेकिन मैं फिर से बताना चाहूंगा, ये एक मास मूवी है, मास मसाला वाली मूवी है, एक्शन मूवी है। अगर आपको ऐसी मूवीज पसंद है तो आप इन सारी चीज़ों को इग्नोर कर दोगे, आपके दिमाग में ये चीज़ें आएगी नहीं, आप इन चीज़ों को नोटिस ही नहीं करोगे। लेकिन हमारा तो काम है Review करना, मूवी के अंदर अच्छी और बुरी चीज़ों के बारे में बात करना। तो भाई मैं बता रहा हूँ इसके अंदर कुछ Mistakes And Loopholes थी तो उनके बारे में बात कर रहे हैं। अब बात करें मूवी के BOX OFFICE Collection के बारे में, तो मूवी को रिलीज हुए तीन दिन हो चुके हैं और तीन दिन का जो डाटा है हमारे पास आ चुका है। आज चौथा दिन है मूवी की रिलीज को तो तीन दिन के कलेक्शन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मैं इंडिया के जो हिंदी कलेक्शन है उनके बारे में बात करता हूँ। मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैं हिंदी नेट BOX OFFICE की बात कर रहा हूँ, तो भाई बाकी तेलुगु तमिल लैंग्वेज की बात नहीं कर रहा हूँ। तो मूवी ने अपने पहले दिन पर कमाए 65.50 करोड़, जो कि भाई अपने आप में रिकॉर्ड है। पहले दिन पर किसी भी मूवी ने इंडिया के अंदर इतने पैसे नहीं कमाए, वो भी हिंदी के अंदर। दूसरे दिन मूवी ने कमाए 46.23 करोड़। तीसरे दिन मूवी ने कमाए 68.72 करोड़, जो, जो कि भाई खुद में ही एक रिकॉर्ड है, क्योंकि किसी भी मूवी ने एक दिन के अंदर सबसे ज्यादा मतलब 68.72 करोड़ नहीं कमाए, तो ये रिकॉर्ड बन चुका है भाई एक मूवी के लिए एक दिन के अंदर सबसे ज्यादा पैसा कमाना। तीन दिन का टोटल होता है 180.45 करोड़, जो कि भाई देखा जाए तो एकदम बहुत अच्छा नंबर है। तीन दिन की कमाई बहुत बढ़िया की है। और तीन दिन की कमाई के हिसाब से बात करें तो भाई इसने पठान मूवी को पीछे छोड़ दिया, क्योंकि पठान मूवी का जो तीन दिन का कलेक्शन था वो था लगभग 161 करोड़ एंड उसको पीछे छोड़ दिया हमारी jawan movie ने। और मेरे को लगता है कि ये सबसे ज्यादा मतलब सबसे जल्दी से मतलब 500 करोड़ या फिर 1000 करोड़ कमाने वाली मूवी बन सकती है। बाकी इस मूवी ने कुछ रिकॉर्ड्स बनाए, जैसे कि मतलब हाईएस्ट वन डे कलेक्शन इसका है जो 68.72 करोड़ है हिंदी के अंदर। किसी भी मूवी का मतलब ग्लोबल BOX OFFICE COLLECTION सबसे ज्यादा एक दिन का, तो वो भी भाई jawan movie का बन चुका है 144.22 करोड़, जो कि भाई सबसे ज्यादा कलेक्शन है एक दिन के अंदर मूवी का, किसी भी मूवी का। अब बात करें वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की, तो भाई पहले दिन मूवी ने कमाई 129.6 करोड़। मूवी ने अपने दूसरे दिन कमाए 110.87 करोड़। मूवी ने अपने तीसरे दिन कमाए 144.22 करोड़ और इसका टोटल होता है 384.69 करोड़, जो कि भाई बहुत अच्छा नंबर है। मूवी ने भाई वर्ल्ड वाइड BOX OFFICE का कलेक्शन भाई 384 पहुंच चुका है, भाई ये बहुत अच्छा नंबर है। ये ग्रॉस कलेक्शन है, बाकी बता दूं तो मतलब नेट कलेक्शन अभी आना बाकी है। बाकी ओवरऑल मेरे को मूवी पसंद आई, थोड़ी बहुत मिस्टेक गलतियां आई, इसलिए मैंने इस मूवी को परफेक्ट नहीं बोला। तो कुछ लोग भाई भड़क गए कि भाई तू इस मूवी को मतलब ऐसे कैसे बोल सकता है, मूवी तो बेस्ट थी, मूवी के अंदर कमियां क्यों निकाल रहा है। भाई बता दूं कि भाई मैं मूवी के अंदर कमियां नहीं निकाल रहा, मूवी के अंदर कमियां पहले से ही है, मैं उनको सिर्फ बता रहा हूँ आपको। बाकी हाँ मूवी बेस्ट थी लेकिन मूवी परफेक्ट नहीं थी। बाकी मेरे को भी मूवी पसंद आई, मैंने भाई मूवी को एंजॉय भी किया। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद है, अगर आपने इस वीडियो को एंजॉय किया तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना। और अगर आपको ऐसे ही वीडियो देखना पसंद है और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।